आज का हमारा टॉपिक है सृजनशील बालक, सृजनात्मकता। इस वीडियो में हम सृजनशील बालक किसे कहते हैं, उसकी परिभाषाएं और सृजनात्मकता की विशेषताएं, इसके अलावा सृजनात्मकता के तत्व और सृजनात्मकता के परीक्षण, टॉरेंस ने जो चार परीक्षण बताए उन परीक्षणों को और सृजनात्मकता के सिद्धांत के बारे में समझेंगे। तो प्रत्येक सृजनशीलता जो है वो प्रत्येक प्राणी में पाई जाती है, किंतु मनुष्य में अधिक पाई जाती है। सृजनात्मकता अंग्रेजी में जिसे कहते हैं क्रिएटिविटी। तो सृजनशीलता मापन के लिए गिलफोर्ड और टॉरेंस ने परीक्षणों का निर्माण किया। टॉरेंस ने जो परीक्षण किए उनको हम विस्तार से आगे देखेंगे। क्रिएटिविटी का शाब्दिक अर्थ होता है निर्माण करने की योग्यता। एक इसमें महत्वपूर्ण चीज है, सृजनात्मकता जो है वो अपचारी चिंतन पर आधारित होती है। अपसारी चिंतन, इसमें व्यक्ति उत्तर की खोज में चिंतन मनन करने लगता है। उत्तर की खोज में चिंतन मनन करना। एक और जो बुद्धि जो होती है वो अभिसारी चिंतन होती है और सृजनात्मकता जो है वो अपसारी चिंतन। ये पिछली परीक्षाओं में पूछा गया प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका ध्यान रखें। सृजनात्मकता अपचारी चिंतन और बुद्धि जो है वो अभिसारी चिंतन होती है। परिभाषा बार्टलेट की परिभाषा है, प्रचलित मानवीय विचारों से परे सोचना, नवीन अनुभव को प्राप्त करने के लिए तत्पर रहना तथा वर्तमान को भविष्य से जोड़ना ही सृजनात्मकता है। और प्रोफेसर रूस ने कहा है, सृजनात्मकता मौलिकता है जो वास्तव में किसी भी प्रकार की क्रिया में घटित हो सकती है। परिभाषाओं को याद रखने की ट्रिक्स मैंने पूर्व में बताई है कि उसमें जो किसी एक शब्द को परिभाषा के किसी शब्द से हम जोड़ दें, जैसे इसमें बार्टलेट को हम जोड़ देते हैं प्रचलित से, बार्टलेट प्रचलित, बार्टलेट प्रचलित। तो जब परीक्षा में मान लो ये परिभाषा आती है और पूछा जाता है कि यह परिभाषा किसकी है, तो जब ऑप्शन के अंदर हमें चार ऑप्शन मिलेंगे तो उसमें बार्टलेट को आते ही हमें ध्यान में आ जाएगा बार्टलेट प्रचलित। ये हम इसको बार बार कनेक्ट करेंगे तो नब्बे प्रतिशत जो है परिभाषाएं सही होने के चांस रहते हैं। इसका मैंने पहले विस्तृत वीडियो डाला है, उसको आप देख सकते हैं।
अब है सृजनात्मकता की विशेषताएं। यानी सृजनात्मक बालक जो होता है, जो सृजनात्मकता जो होती है, जो क्रिएटिविटी होती है, उस क्रिएटिविटी की क्या विशेषताएं होती है उनको हम देखेंगे। तो पहला है रचनात्मकता, दूसरी है मौलिकता, यानी रचनात्मक होता है, मौलिकता होती है, यानी जो व्यक्ति सृजनात्मक व्यक्ति जो चीज़ बना रहा है, जो आविष्कार कर रहा है, वो उसकी मौलिक होती है, उपयोगिता होती है उसकी, उसमें लचीलापन होता है, प्रक्रिया व परिणाम, सृजनात्मकता का प्रक्रिया व परिणाम, सृजनात्मकता जो है वो प्रक्रिया और परिणाम दोनों है। और विस्तृत, यानी सृजनात्मकता का, का क्षेत्र जो है वो बहुत विस्तृत है। जैसे वैज्ञानिक, चित्रकार, मूर्तिकार, कलाकार, साहित्यकार, कारीगर आदि जो है वो इसी श्रेणी में आते हैं। सृजनात्मकता का क्षेत्र जो है वो बहुत विस्तृत है। जैसे एक वैज्ञानिक होता है वो सृजनात्मक होता है और वो अपनी सृजनात्मकता के द्वारा नए नए आविष्कार करता है। इसी प्रकार और सृजनात्मकता उत्पादन या नवीन रचना से संबंधित होती है, यानी सृजनात्मक व्यक्ति द्वारा नई चीज की रचना की जाती है। अब आगे है सृजनात्मकता के तत्व। देखिए, गिलफोर्ड ने सृजनात्मकता के चार तत्व बताए हैं। गिलफोर्ड ने चार तत्व बताए हैं। पहला है तात्कालिक स्थिति से परे जाने की योग्यता, यानी सृजनशील व्यक्ति जो होता है वो वर्तमान परिस्थितियों से दूर भविष्य की कल्पना करने में सक्षम होता है। महत्वपूर्ण बात है कि वो भविष्य के बारे में कल्पना करता है और इसमें एक अमूर्त चिंतन को मूर्त रूप देने की योग्यता होती है। सृजनात्मक व्यक्ति भविष्य के बारे में कल्पना कर सकता है। इसके अलावा समस्या की पुनर्व्याख्या, यानी सृजनात्मक व्यक्ति जो होता है वो किसी समस्या की अपने तरीके से व्याख्या करता है। जैसे एक वकील करता है, अध्यापक करते हैं, व्याख्याता करते हैं, नेता आदि पुनर्व्याख्या करते हैं, इस प्रकार। फिर अगला है समन्वयशीलता, यानी सृजनशील व्यक्ति जो है वो विशिष्ट विचारों व तथ्यों के साथ सामंजस्य स्थापित करने में सक्षम होते हैं और दूसरों के विचारों में परिवर्तन करने में सक्षम होते हैं वो। यानी सृजनशील व्यक्ति जो होता है वो अपने तर्क के द्वारा, अपने प्रमाण के द्वारा, अपने चिंतन के द्वारा दूसरों व्यक्तियों के विचारों में परिवर्तन कर देते हैं। वो इस तरह से तर्क पेश करते हैं, इस तरह से अपनी बात को कहते हैं कि वो दूसरों के विचारों में परिवर्तन करने में सक्षम होते हैं।
अब है सृजनात्मकता के परीक्षण, यानी वो उस व्यक्ति में अथवा बालक में कितनी सृजनात्मकता है, इसको जांचने के लिए टॉरेंस ने चार परीक्षण बताए हैं। टॉरेंस ने सृजनात्मकता के परीक्षण के लिए चार परीक्षणों की बैटरी का निर्माण किया। इन परीक्षणों से निरंतरता, लोचनीयता, मौलिकता एवं विस्तार आदि का मापन होता है। तो इसमें पहला है चित्रपूर्ति परीक्षण। इस परीक्षण में क्या होता है कि अपूर्ण अपूर्ण चित्र जो होते हैं उनके सहारे से मौलिक चित्र बनाना अथवा उस पर कहानी लिखना अथवा शीर्षक रखने का कार्य करवाया जाता है। यानी बालकों को अपूर्ण चित्र दिए जाते हैं, उन्हें कहा जाता है कि आप इन चित्रों को पूरा कीजिए, इनका कोई शीर्षक रखिए, ठीक है, इस पर कोई कहानी लिखिए। तो बालक जो है वो अपनी क्रिएटिविटी से, अपनी सृजनात्मकता से उन चित्रों को देख करके उनके बारे में कोई कहानी क्या लिखता है, उनको कोई शीर्षक देता है, उससे कोई एक पूर्ण चित्र बनाता है, उससे उसकी क्रिएटिविटी का पता चलता है। दूसरा परीक्षण है वृत्त परीक्षण। इसमें छात्र को एक वृत्त के अंदर जो है अपनी इच्छा अनुसार चित्र बनाने को कहा जाता है। तीसरा है प्रोडक्ट इंप्रूवमेंट टास्क। प्रोडक्ट यानी कोई वस्तु जो होती है उसका इम्प्रूवमेंट करना, ऐसी कोई यानी वस्तु या खिलौने जो दिए जाते हैं उनको इम्प्रूव करना, उसमें कुछ परिवर्तन करना, तो उसके द्वारा उसके क्रिएटिविटी का पता चलता है। और टीन के डिब्बे, यानी इस परीक्षण में बालक को खाली डिब्बों के नए प्रयोग करने के लिए कहा जाता है। उन्हें खाली डिब्बे दिए जाते हैं और कहा जाता है कि आप इनके और क्या उपयोग करेंगे। तो उसमें जो बालक है वो अपनी क्रिएटिविटी के द्वारा, अपनी मानसिक सृजनात्मकता के द्वारा उनमें नए नए परिवर्तन करता है। सबसे अंत में है सृजनात्मकता के सिद्धांत। तो इसमें महत्वपूर्ण है अंतर्दृष्टिवाद, मनोविश्लेषणवाद, साहचर्यवाद, अस्तित्ववाद और संकुलवाद। आप इन्हें रट ले। ये है सृजनात्मकता के सिद्धांत। पांच सिद्धांत है मुख्य रूप से: अंतर्दृष्टिवाद यानी वर्दिमर का, मनोविश्लेषणवाद फ्रायड का, साहचर्यवाद, ये साहचर्यवाद को जो है सृजनात्मकता को साहचर्य से जोड़ने का कार्य रिबॉट ने किया था। इसके अलावा अस्तित्ववाद और संकुलवाद।